बार बार सब मित्रों ने कहा कि किसान, गरीब, भूखा, बेरोजगार, ऐसी बातें आई, ये शब्द गूंजते हैं, इको करते हैं। हमको अपने पर शर्म आती है। दुर्भाग्य मेरा कि मैं पत्रकार हूँ तो राजनेताओं को देखा भी है अंतरंगता से। कैसे कैसे जैसे आदमी अल्टो नहीं खरीद सकता, स्कूटर मोटरसाइकिल नहीं ले सकता भारत का आम आदमी, वैसे आप लोग जहाज़ में चल रहे हो, निजी जहाजों में, है? ज्ञान बांट रहे हो कि गरीब के लिए वो रात भर जग रहे हैं, छत पे टल रहे हैं। हमने आप लोगों के घरों में कप प्लेट देखे, पूछो ये ये कटोरी कहाँ से आई? बोले ये इटली से आई, बोले ये ये बोले पेरिस से आया गिलास। गरीब के लिए रो रहे हो? यार तमाशा नहीं किया करो भाई, इतना तो मत किया करो। लोग सुनते होंगे टीवी पर, इस पर तो क्या कहते होंगे? जहर खाने का मन करता होगा गरीब आदमी का। उसके गरीब की गरीबी के साथ मज़ाक मत करिए। आप रोटी नहीं दे सकते तो शांत तो रहिए। काजू बादाम खाने के बाद बाहर निकले और ये कहें कि मैं भी भूखा हूँ, ये तो झूठ मत फैलाइए। क्या आपके घर में बाल बच्चों की शादियाँ नहीं देखी हमने? नहीं देखी क्या? आप लोगों ने जितनी नहीं देखोगे, राघवेंद्र ने, कपिश ने, आनंद ने, उतनी मैंने देखी और विक्रम राव साहब ने देखी है। आपके नेताओं के यहाँ शादियाँ। पैसा ऐसे बहते देखा, कानपुर में तो गंगा में भी उतना ज़ोर नहीं है। ये गंगोत्री गंगा समझो, ऐसे पैसा बहते देखा। एक नेता के यहाँ शादी हुई थी परिवार में, जहाज़ ऐसे उड़ा और बात कर रहे हैं कि जी 400 करोड़ कॉरिडोर में लग गया, देश भूखा है, गजब बात है। जहाज़ ऐसे उड़े जैसे विक्रम टेंपो चलते हैं चमनगंज से कानपुर में, उस फ्रीक्वेंसी में जहाज़ उड़े। विक्रम राव साहब ने कह दिया मुझे पान खाना है, बोले जहाज़ ले जाओ पान खा के। कपिल श्रीवास्तव ने दो मिनट बाद बोला, हम बोले हमको भी खाना, बोले इनके दूसरे विमान से ले जाओ। मैंने देखा, बताऊँ नाम, चेहरे खराब हो जाएँगे। स्विस कॉटेज बन रही, स्विस कॉटेज शादी ब्याह में। भूख है तो सब्र कर, रोटी नहीं तो क्या हुआ। आजकल दिल्ली में है जीरे भैंसिया मुद्दा। और कह रहे गरीब का मसला है, गरीबी दूर नहीं कर रहे तो ये क्यों बना रहे? गजब बात करते हो सब लोग यार, कहीं तो कुछ रखो बाबू। मैंने एक बार अजीत सिंह से पूछा था, रहे नहीं उनकी आत्मा को शांति मिले, मेरे मित्र थे। मैंने पूछा कि मैं उनका दिन भर का सिस्टम मैंने देखा, मैंने पूछा कि आपको पेंशन कितनी आती है? बोले इतनी।
झूठ बोलने का अवसर भी नहीं था, वो तो नेट पे मिल जाती है पेंशन तो। तो वो मैंने कहा आपका खर्चा जो मुझे ओवरऑल दिख रहा है, यही दिन भर में दो तीन लाख का है। और गरीब के लिए सब हो। अब दूसरी बात आती है, इस देश में हमको गुलाम बनाने के लिए जिन स्थानों को तोड़ा गया कि हमारी आत्मा पर भी नियंत्रण हो जाए, उन स्थानों का पुनरुद्धार नहीं होगा तो किस जगह का पुनरुद्धार होगा? आपकी कोठी में पैसा लगे तो जायज़, और बाबा विश्वनाथ के कॉरिडोर बने तो ना जायज़। जितना पैसा लगा है ना, बुरा मत मानना, मैं ऐसे सैकड़ों राजनेताओं को जानता, सैकड़ों, जिनके पास इस मूल्य से ज़्यादा के इमारतें हैं, जितना कॉरिडोर में लगा है कुल। राव साहब गलत तो नहीं कह रहा? सौ सौ एसी लगे, सौ सौ एसी।
एक बात।
इंद्र की सभा लगती है। अरे पशु पक्षी भी विदेशी हैं। ढाई लाख का तोता उसको मकाऊ बोलते, क्या बोलते पकाऊ? हाँ एक नेता थे, बोले ये पकाऊ लाए, मकाऊ बताए, बोले मैंने कितने का लाए? बोले भैया ढाई लाख का लाए। वो भी कह रहे थे मैं गरीब के लिए रात भर जगता हूँ। मैंने कहा फिर मकाऊ को कब खिलाते हो जब गरीब के लिए रो रहे हो? साढ़े सात लाख रुपया का चश्मा। बाबा विश्वनाथ पर सवाल उठाओगे? आप लोगों के पास नैतिक सत्ता नहीं है। नैतिक सत्ता नहीं है आपके पास सवाल उठाने की भाई। आपकी कमाई का कोई साधन नहीं और आप कपड़ा रोज तीन बार बदल रहे हो, नींबू कार्ड पहन रहे हो, कहाँ से आता है पैसा? काम कोई है नहीं, धंधा कोई है नहीं। बायोडेटा में लिखा समाज सेवा और फॉर्च्यूनर में चल रहे हो झमाझम, चार गाड़ी आगे चार पीछे, और जूता भी साला सफ़ेद पहन रहे हो, मोजा ही नहीं। नहीं, और जो नहीं पहन पा रहे वो दुख में मरे जा रहे। वो कह रहे कि हे ईश्वर, ऐसे दिन हमारे कब आए कि मैं भी सफ़ेद जूता पहन पाऊँ। और दस अंगूठी दसों उंगलियों में, अब वो बकरी बांधने वाली उतनी मोटी चेन गले में। कोई कह रहा राष्ट्रवाद लाएँगे, कोई कह रहा जी समाजवाद लाएँगे, कोई कह रहा जी कांग्रेस लाएँगे, क्या? और ढाई सौ ग्राम की चेन डाले गले में। आप लोग सवाल उठाएँगे काशी विश्वनाथ पर? ना भाई साहब, ऐसा मत करिए। आध्यात्मिक को छोड़ भी दें, हालाँकि आध्यात्मिक मान का कोई मूल्य नहीं होता। सिखों ने कभी यह सवाल नहीं उठाया कि गोल्डन टेंपल का कोई आर्थिक मूल्य क्या है। वेटिकन सिटी में पोप की सत्ता क्यों चलती है, सवाल ईसाई नहीं उठाते। मक्का और मदीना पर सवाल नहीं उठता। काशी विश्वनाथ पर सवाल उठाने की हिमाकत कैसे हो सकती है?
अयोध्या पर सवाल उठाने की हिमाकत कैसे हो सकती है? जब राजनीति नहीं थी, जब पार्टियाँ नहीं थी, जब नेता नहीं थे, तब इस देश को किसने एक रखा मेरे मित्र? हम लोग तो बाद में आए हैं नेतागिरी करने के लिए। हज़ारों साल की गुलामी के बाद भी अगर तुलसी चौरा बचा रहा, उसमें दीपक बाती होती रही, अगर सत्यनारायण की कथा बची रही, अगर बजरंगबली का मंदिर बना रहा, अगर राम सीता विवाह हो की यादें बनी रही हमारे जहन में, तो यही मठ मंदिर थे जिन्होंने भारत की आत्मा को जीवित रखा। शासक कोई रहा हो, शक आए, हूण आए, मुगल आए, कहाँ कहाँ के अलबन बलबन सब आ गए, क्या कर लिए? काल के गाल में समा गए। केवल हम ज़िंदा रहे। कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। इसलिए मैं सबसे कहूँगा, स्वागत कीजिए बाबा विश्वनाथ के इस कॉरिडोर का, इस संकुल का। यह भारत की आत्मा का शंखनाद है, इसको सुनिए। और नैतिकता की बात हम तब कर पाएँगे जब हमारा जीवन गांधी सा हो जाए, लोहिया सा हो जाए, दीनदयाल सा हो जाए, जयप्रकाश सा हो जाए, तो नैतिकता की बात अच्छी लगेगी। हमारे पीछे पांच पांच करोड़ की, दो दो करोड़ की गाड़ियाँ चल रही हो और हम दीनदयाल की बात करें, लोहिया की बात करें तो ठीक नहीं। लोहिया दिल्ली की सड़कों पर डीटीसी की बस से चलते थे, ये समाजवाद था। आप लोग किस बस से चलते हैं पता है ना? लोहिया चलते थे। इसलिए मैं कहूँगा हम लोहिया, दीनदयाल, जयप्रकाश नहीं हो सकते तो उतनी बात ना करें। देश के मन के साथ चलिए, देश के मिजाज के साथ चलिए, देश के सरोकार के साथ चलिए। ये देश बिना परम शक्ति के नहीं रह सकता। उसको प्रतीक चाहिए, उसको आराध्य चाहिए। लोग अपने बाप की उसमें नहीं जाते, बाप गाँव रहे तो लड़का नहीं जाता सालों साल। इनमें कुछ तो ताकत होगी। लोहिया जी ने कभी कहा था, विक्रम राव साहब ज़्यादा बेहतर जानते होंगे, लोकसभा में एक बहस में उन्होंने कहा था, कृष्ण का उल्लेख करते हुए, कपीश भाई सुन लीजिएगा, उन्होंने कहा था कि पाँच हज़ार साल से ज़्यादा हो गए, नासा कहता है कृष्ण को इस अवस्था अवतरित हुए, उनका जो है वो है एग्जिस्टेंस इस वक्त रहा होगा। बोले पाँच हज़ार साल से आज तक जिस आदमी का जन्मदिन मन रहा है वो आदमी कितना बुलंद होगा, खुद ही सोच लो। भगवान ना मानो तो भी। आदमी बाप का जन्मदिन नहीं मना रहा, बाबा का याद नहीं। ये छोटी शक्तियाँ हैं क्या? ये भारत की प्राण शक्ति है, प्राणवायु है, ये अवरुद्ध नहीं हो सकती। मुगल नहीं कर पाए, शक नहीं कर पाए, हूण नहीं कर पाए, तो बाकी कोई क्या करे।